उत्तर प्रदेश के उपमुख्य मंत्री केशव प्रसाद मौर्य चर्चा में है। कारण है उनका बयान जो उन्होंने यूपी के मैनपुरी में आयोजित चुनावी रैली में दिये। दरसल मौर्य मैनपुरी में बीजेपी प्रत्याशी जैवीर सिंग के समर्थन में चुनावी रैली को संबोधित करने पहुचे थे। यहां समाजवादी पार्टी ने अखिलेश यादव की पतनी डिंपल यादव को मैदान में उतारा है। केशव प्रसाद मौर्य ने कहा, मैनपुरी समाजवादी पार्टी का आखरी किला है, इसे उखाड फेको और कमल खिलाओ। उन्होंने कहा, विरासत में मिली राजनीती से मुख्यमंत्री बने अखिलेश यादव ने प्रदेश को गुंडों, अपराधियों और माफियाओं की आरामगाह बना दिया। पूरे उत्तर प्रदेश में एक ही नारा लगा, जिस गाड़ी में सपा का जंडा, उस गाड़ी में बैठा गुंडा। बता दे कि लोकसभा चुनाव के तीसरे चरण में साथ माई को बरेली, संभल, हातरस, आगरा, फतेहपूर सीकरी, फिरोजाबाद, एटा, बदायू और आवला समेत मैनपुरी में भी मद्दान होगा।